I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले स्टूडेंट LBF publication की जो बुक है class 8 की lesson number 10, Home they brought her warrior dead. ये जो पोएम इसका मीनिंग लाइन बाय लाइन हम आज समझने की कोशिश करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो क्या मतलब है इसका स्टूडेंट? होम का मतलब होता है घर जाना, घर में लाना, है ना। होम का मतलब होता है घर में लाना। दे ब्रॉड, घर में उन्होंने लाया, हर वॉरियर अपने उन उसके योद्धा को, डेड मतलब मृत, है ना। जो कुछ दे का मतलब है यहाँ पर जो सिपाही लोग है, सिपाही लोग, उन्होंने क्या किया, जो वॉरियर होते हैं, जो युद्ध लड़ते हैं स्टूडेंट, है ना, युद्ध करते हैं, तो कुछ वॉरियर मारे गए स्टूडेंट, है ना। तो सीन ऐसा है कि कुछ वॉरियर मारे गए हैं और एक उन वॉरियर्स को वापस लाया गया है उनके घर में उनकी डेड बॉडी को। और यहाँ पर बताया गया कि एक जो वॉरियर है उनकी जो, इस उनकी जो वाइफ है, है ना, वो किस टाइप से अपने एक्सप्रेशन दे रही है जब वो देख रही है कि मेरे पति मर गए हैं, मेरे पति की डेथ हो गई है युद्ध में लड़ते हुए, तो वो स्त्री किस टाइप से रिएक्ट कर रही है स्टूडेंट, ये जो स्त्री किस टाइप से रिएक्ट कर रही है वो यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है स्टूडेंट। देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ पर दिया है इस पोएम में स्टूडेंट, है ना। इन this poem, देखो वही बता रहा हूं मैं, the poet describes the agony of a wife whose husband's dead body has been brought by other warriors. बात को समझो स्टूडेंट, इस पोएम में डिस्क्राइब किया गया एगनी का मतलब होता है दर्द, दुख, पेन, है ना, ऑफ अ वाइफ, एक वाइफ के, एक पत्नी के दिल का दर्द यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया स्टूडेंट, है ना, बताया गया है। हुज हस्बैंड्स डेड बॉडी, जिसके हस्बैंड की मृत शरीर, डेड बॉडी को हैज बीन ब्रॉट लाया गया है बाय अदर वॉरियर्स, दूसरे वॉरियर्स के द्वारा, जो कुछ दूसरे वॉरियर्स हैं उनके द्वारा क्या किया गया है, उनकी डेड बॉडी को, है ना, उस वाइफ की घर पर लाया गया स्टूडेंट। तो वो कैसा उनका दुख है उसे यहाँ पर दिखाया गया student. He died fighting for his country, वो जो वॉरियर है वो मारे गए थे अपने देश के लिए लड़ते हुए। शी is so shocked, तो उनकी जो वाइफ है सी, उसी को बोला गया है, शी is so shocked, वो इतनी ज्यादा शॉक्ड है, है ना, इतनी ज्यादा दुख की वजह से उसे एक झटका लगा है, शॉक लगा है बाय his death, उनकी डेथ से, दैट की कि she is not even weeping, कि वो रो तक नहीं पा रही है। She is not even weeping, वो रो भी नहीं रही है, इतना ज्यादा गहरा सदमा लगा है उसे, शॉक लगा है स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पर देखो स्टूडेंट क्या है, बहुत ही इमोशनल स्टोरी है स्टूडेंट, ये देख लेते हैं पोएम।
Home they brought her warrior dead, जब घर लाया उन्होंने, दूसरे सिपाहियों ने, दूसरे वॉरियर्स ने, हर वॉरियर, उसके योद्धा को, उसके हस्बैंड को डेड, है ना, जब मृत शरीर को घर लाया, डेड का मतलब है डेड बॉडी यहाँ पर, है ना, her warrior dead, her warrior dead body को डेड बोल दिया, ठीक है ना। जब दूसरे वॉरियर ने उनके, मतलब इस लेडीज के वॉरियर के हस्बैंड को, वॉरियर को जब घर लाया उनकी डेड बॉडी को, तो क्या हुआ, इनका रिएक्शन क्या है देखो, she nor swooned nor uttered cry, तो उन्होंने ना तो वो सूंड का मतलब होता है फेंट हो जाना, बेहोश हो जाना सदमे की वजह से, दुख की वजह से, है ना, तो ना तो वो बेहोश हुई, नॉर अटर्ड क्राई, और ना ही चीख चीख कर वो रोई, ना तो वो रोई ना तो वो बेहोश हुई। स्टूडेंट ऑल हर मैडन्स, मैडन्स का मतलब होता है सहेलियाँ या कुंवारी कन्याओं को बोलते हैं, उनकी जो सहेलियाँ हैं, है ना, लेडीज की, <clears throat> तो उनकी सारी सहेलियाँ हैं वॉचिंग, जो इस चीज को देख रही है, इनके एक्सप्रेशन को कि ये ना तो ये रो रही है ना ही ये बेहोश हुई, है ना, वॉचिंग देख रही है, सैड उन्होंने कहा, है ना, हाँ, उनकी सारी सहेली जो इस दृश्य को देख रही उन्होंने कहा, क्या कहा, सी मस्ट वीप, उसे रोना चाहिए, इसे क्या करना चाहिए, रोना चाहिए, और नहीं तो she will die, वो मर जाएगी इस दुख के सदमे की वजह से, कहीं उसकी डेथ ना हो जाए अगर ये दुख आंसुओं के रूप में बाहर ना निकला, आंसुओं के रूप में अगर ये दुख बाहर ना निकला तो ये दुख क्या करेगा, उसे एक सदमा देकर कहीं उसे मार न दे, इसलिए उसकी सहेली बोल रही उसे रो देना चाहिए नहीं तो वो मर जाएगी इस सदमे से। आगे देखो स्टूडेंट क्या है, then they praised him, him का मतलब आप देखो हिम लेडीज के लिए तो आता नहीं, जेंट्स के लिए आता है, है ना, तो हिम बोल रहे हैं उसी जो वॉरियर जिसकी डेथ हुई है उसको कहा जा रहा है। Then they, उसके बाद वे, वे मतलब वो जो सहेलियाँ हैं, जो आसपास के लोग हैं जो इकट्ठा हुए हैं, वो तारीफ कर रहे हैं उनकी, है ना, उस डेड बॉडी में जो इनके हस्बैंड है उनकी तारीफ कर रहे हैं। सॉफ्ट एंड लो मतलब धीरे से काल्मली आपस में तारीफ कर रहे हैं। Called him worthy to be loved, और उन्हें कह रहे हैं कि वो क्या थे, सबके चहेते थे। वर्दी टू बी लव्ड का मतलब सबके चहेते थे, सब उन्हें पसंद करते थे। ट्रूएस्ट फ्रेंड, एक सच्चा मित्र क्यों ना हो, है ना, एंड नोबलेस्ट फू, और उनका शत्रु भी क्यों ना हो, वो उन्हें क्या करता था स्टूडेंट, पसंद करता था। ठीक है, क्यों करता था, क्योंकि कहीं ना कहीं सब जानते थे कि ये क्या है, हमारे देश के सैनिक है, तो उनसे जो थोड़ी सी नफरत भी करते थे वो भी कहीं ना कहीं उन्हें पसंद करते थे, उनके जो ट्रूएस्ट फ्रेंड है वो सब, है ना, उन्हें कह रहे हैं कि वो क्या थे, सबके चहेते थे, ठीक है ना, ऐसा वो कह रहे हैं। यट, इसके बावजूद भी, she neither spoke nor moved, ना तो उस लेडीज ने, है ना, उस वॉरियर की जो पत्नी है उसने ना तो कुछ कहा स्टूडेंट और ना ही वो हिली, बिल्कुल शौक लगा हुआ है, शांत है बिल्कुल स्टूडेंट, ठीक है, ना कुछ बोल रही ना हिल रही है, है ना।
Stole a maiden from her place. Stole का मतलब होता है चुपचाप हिलना, अपने जगह से खिसक जाना, है ना। स्टोल अ मैडन, एक जो मैडन है स्टूडेंट, एक सहेली उसकी जो चुपचाप अपने जगह से हिल रही है, फ्रॉम हर प्लेस, अपने जगह से उठ रही है वो, lightly to the warrior stepped, और धीरे से हल्के कदमों से जहाँ पर वॉरियर को स्टेप मतलब रखा गया उनकी डेड बॉडी को, वहाँ तक वो पहुँच रही है। Took the face cloth from the face, और उनके चेहरे से जो फेस के ऊपर जो क्लोथ ढका हुआ है, जो कपड़ा ढका हुआ है स्टूडेंट, वहाँ से उस क्लोथ को क्या कर रही है, हटा रही है चेहरे से। टुक मतलब ऐसा हटा रही है। येट उसके बावजूद भी, उस चेहरे को देखने के बावजूद भी, she neither moved nor wept, ना तो वो हिली जो वाइफ थी उनकी, और ना ही वो रोई। ठीक है स्टूडेंट, अभी भी वो दुख की गहराई में डूबी हुई है स्टूडेंट। अभी सबको लग रहा है अरे यार ये रोएगी नहीं तो ये दुख उसकी जान न ले ले। ठीक है, Rose a nurse of 90 years, एक 90 साल की जो नर्स है वो उठी student, set his child upon her knee, और उनका जो बच्चा था इस स्त्री का, ये जो लेडीज है स्टूडेंट, इनका एक बच्चा भी स्टूडेंट, देखो आप देख पा रहे हैं, है ना। तो 90 ईयर की जो नर्स थी वो अपने जगह से उठी और उनके बच्चे को क्या की, set his child upon her knees, उनके घुटनों के पास उस चाइल्ड को ले जाई, उनके पास में ले गई स्टूडेंट, है ना। और फिर क्या हुआ स्टूडेंट, अब देखो, लाइक समर टेम्पेस्ट, जैसे गर्मी का जो बहुत बड़ा तूफान होता है ना, केम हर टीयर्स, उस तरह से उनके आँखों से आँसू बहने लगे स्टूडेंट, जैसे दुख का एक तूफान उनके आँखों से आंसुओं के रूप में निकल रहा हो स्टूडेंट, ऐसे उनके आँसू निकल पड़े student. Sweet my child I live for thee, thee का मतलब है यू, ये मेरे प्यारे बच्चे मैं सिर्फ तुम्हारे लिए ही जीवित हूँ। वो कह रही है हे मेरे प्यारे बच्चे मैं जो जिंदा हूँ ना अभी, सिर्फ तुम्हारे लिए मैं जीवित हूँ कि मेरा बच्चा है, अगर तुम ना होते तो मैं भी इस दुख में, इस दर्द में, इस शौक में मेरी भी जान चली जाती है, ऐसा वो लास्ट में कह रही। Sweet my child I live for thee, thee मतलब यू। स्टूडेंट इतनी गजब की कहा इस पोएम स्टूडेंट आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताना स्टूडेंट कमेंट करके। Thank you very much my dear students.